Welcome to the channel Vipul this side. So आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं DMI के बारे में, directional movement index. ये एक Indicator है। देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा मोटिव आपको Indicator देना नहीं है, मेरा मोटिव है आपको Knowledge देना है ना, शेयर करना आपके साथ है ना, आपको एजुकेट करना कि जो वर्ड्स trading में है वो आप जान लें एटलीस्ट उनके बारे में ना, भले यूज़ नहीं करें है ना, बट उसके बारे में जान लें, सीख लें और चाहे तो अपने सेटअप में ऐड कर सकते हैं ना, आपकी मर्जी है। बाकी मेरा काम है आपका शेयर करना। तो इतनी मेहनत के लिए channel को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो और कमेंट कर दो। तो चलिए करते हैं आज का video start. Stay with the video. So guys, अभी आपको स्क्रीन विजिबल होगी, यहाँ पे लिखा है directional movement index, जिसका शॉर्ट फॉर्म है DMI है ना। शॉर्ट फॉर्म इसलिए बता दें क्योंकि यही चलता है ना, लोग इतना बड़ा बोलते नहीं है, तो आप लोग इजीली समझ पाए इसलिए। ये सब चीज़ें हो गई थ्योरी वगैरह। चलिए अभी चलते हैं इसका यूज़ कैसे करते हैं। देख रहा होगा फिफ्टी, मेरे पास Nifty ओपन है, अभी इसको ओपन करते हैं। कैसे लाना है, Indicator पे जाएंगे, DMI लिखेंगे, यहाँ पे जाकर directional movement index, इसको करना है सिंपली सिलेक्ट, that's it. उसके बाद यहाँ पे कुछ लाइनें आ जाएंगी, फिर आपको डर लगेगा कि यार ये सब क्या है, तो अपन जानते हैं, बहुत सिंपल है, मैं आपको बताता हूँ कैसे यूज़ करते हैं। आना है सबसे पहले टाइम फ्रेम पे, टाइम फ्रेम करना है फिफ्टीन, ADX स्मूथिंग इसको करना है थर्टीन, डी आई लेंथ इसको भी कर देना है थर्टीन सेटिंग। फिर जाना है स्टाइल पे, ADX को करेंगे हम ब्लैक, थोड़ा सा थिक कर देंगे ताकि हमको अच्छे से दिख सके। फिर आएंगे प्लस डी आई पे, plus D I minus D I दो हैं, प्लस डी आई को हम कर देंगे ग्रीन, इसको भी कर देंगे थोड़ा सा थिक है ना, ताकि हमको अच्छे से समझ पाए। फिर यहाँ पे हम जो माइनस डी आई है इसको कर देंगे रेड, ये हमको सिग्नल बताएगा कहाँ पे बाइंग कहाँ पे सेलिंग है, उसके अकॉर्डिंगली आप जो भी कलर चाहें वो सिलेक्ट कर सकते हैं। विजिबिलिटी पे आएंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कुछ सेट चेंज नहीं करने, जस्ट सिंपल सेटिंग क्लियर हो गई, ठीक है। इतना आप समझ गए तो प्लीज़ channel को लाइक कर दो, ये सॉरी वीडियो को लाइक कर दो। <laughs> चलिए अभी अपन देखते हैं इसको यूज़ कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, फिफ्टी, सॉरी ट्वेंटी पे एक आपको हॉरिजेंटल लाइन मार्क कर देनी है, ठीक है। ट्वेंटी पे, ट्वेंटी या ट्वेंटी थ्री पे भी आप जिस पे चाहें कर सकते हैं, है ना। ये जस्ट एक Indicator है, है ना, इसको ये मत समझना आप लोग की कोई Strategy है, नहीं, जस्ट एक Indicator है, इसका यूज़ मैं बता रहा हूँ आपको, है ना। इसी इन सब चीज़ को ऐड करके आप एक अपना सेटअप बना सकते हैं। जैसे बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी हैं channel पे, तो वो पिवोट, हाफ ट्रेंड ये सब देखो और एक अपना अच्छा खासा प्यारा सा छोटा सा सेटअप बना लो। चलिए अभी अपन देखते हैं कि ये DMI कैसे वर्क करता है। ट्वेंटी पे हमने लेवल मार्क कर दिया। सिंपली इसमें यह है कि देख, आप जब भी देखेंगे कि जो ब्लैक कलर की ADX की लाइन है, जब भी ये ट्वेंटी के ऊपर जाती है तब एक बड़ा मोमेंटम हमको मिलता है। मैं इसको थोड़ा सा वैसा सिस्टमेटिक कर देता हूँ, है ना, नहीं तो आपको फ्लैट ही दिख रहा होगा सब। यहाँ पे इसको ऐसा कर देते हैं, है ना, इतने तक होप सो आप समझ, आपको सभी समझ में आ रहा होगा, है ना।
यहाँ पे आप देखिए जब भी ट्वेंटी के ऊपर गया है तो एक बड़ा मोमेंटम मिला है। देखिए अब ये रेड और ग्रीन लाइन क्या बताती है, देखिए ग्रीन लाइन अगर रेड के ऊपर है इसका मतलब ये है कि मार्केट बुलिश है। अगर रेड लाइन ग्रीन के ऊपर है इसका मतलब मार्केट बेरिश है। अपोजिट रेड ऊपर है मतलब मार्केट बेरिश, ग्रीन ऊपर है मतलब मार्केट बुलिश। ज़रूरी क्या रहता है ADX, क्योंकि देखो अगर कोई भी भले ग्रीन ऊपर या रेड ऊपर है, अगर मार्केट कंसोलिडेशन में है तो एसएल हिट हो जाएगा, है ना, एसएल हिट हो जाएगा ऑब्वियसली। सो हमको एक ट्रेंडिंग मार्केट चाहिए और चाहिए कि यार मार्केट ट्रेंड किस तरफ है, बुलिश साइड है और बेरिश साइड है, है ना, बुलिश साइड है कि बेरिश साइड है। सो ये हमको वो बता देता है। तो यहाँ पे है सीन सिंपल, मैं आपको बताता हूँ। देखिए ADX, यहाँ पे ADX ने क्या किया, ट्वेंटी क्रॉस किया, जस्ट इसके ऊपर देखिए इतना ट्रेंड छूट छूट गया था बट है ना, इतना ट्रेंड तो निकल गया था। सो इसलिए मैं बोल रहा हूँ इसको ये कोई Strategy नहीं, जस्ट एक Indicator है, है ना। सो यहाँ पे देखिए इसको हमने ट्वेंटी पे मार्क किया, उसके बाद भी आपको स्कैल्पिंग के अकॉर्डिंगली थोड़ा ट्रेड मिल जाता है ना, कुछ पॉइंट्स मिल जाते। तो यहाँ पे देखिए हमको बाइंग सिग्नल ही दिखा रहा है, ठीक है। एटलीस्ट आपका एसएल नहीं होट नहीं हिट होता अगर मतलब आप रॉन्ग एंट्री नहीं लेते, सेलिंग के नहीं लेते, है ना। सो ये आप समझ गए होंगे। अभी अगर अपन प्रीवियसली भी चलते हैं, प्रीवियसली आपको दिखाता हूँ मैं, यहाँ यहाँ पे देखते हैं अपन, ठीक है। यहाँ पे देखिए आप ADX कितने पे है, ADX है ट्वेंटी सेवन पे। यहाँ पे इस पॉइंट पे एक बार इसको मैं एक वर्टिकल लाइन इस पॉइंट पे आसपास, ठीक है, यहाँ पे रेड कैंडल ने ग्रीन को कट कर दिया। उसके बाद देखिए सेकंड कैंडल पे ही इसने हमको सेलिंग की एंट्री दे दी कि भाई सेलिंग मोमेंटम आने वाला, तैयार रहो। यहाँ पे अगर आप पुट बाय कर लेते या कॉल शॉर्ट कर देते तो क्या प्रॉफिट मिलता था, जिस वो भी बता देता हूँ कितना प्रॉफिट मिल जाता है यार आपको। ये देखो पाँच सौ लाइन, सॉरी पाँच सौ पॉइंट Nifty में इतना नीचे आया है, चलो मिनिमम टू मिनिमम यार सौ डेढ़ सौ पॉइंट तो भी मिलते थे, समझ आए। सो ये चीज़ें हैं, है ना, ये इसको आप अपने सेटअप में ऐड कर सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि हर बार आपको मोमेंटम they, but most of the time ये आपको एक ट्रेंड बता देता है, है ना। और कभी कभार बड़ा ट्रेंड, ऐसे कोई ट्रेंड फंस जाता है तो बहुत फिर सही रहता है, है ना। अभी देखते हैं यहाँ पे प्रीवियसली चलते हैं थोड़ा सा डीएमआई यहाँ पे देखते हैं। डीएमआई बहुत ज़्यादा, यहाँ पे ADX बहुत ज़्यादा ऊपर है। इसको आप खुद से बैक टेस्ट करो, मैं ज़्यादा बैक टेस्ट इसलिए नहीं करता हूँ क्योंकि मेरे को तो ऑलरेडी पता है। अगर आप लोग इसको बैक टेस्ट करेंगे ना तो आप लोग की हैबिट में आएगी ये सब चीज़ें यूज़ करना। हो सकता है कोई नई चीज़ें हो रहा है तो आप उसको अपने सेटअप में और आपको खुद से चीज़ें आने लगेंगी। ये मेरा मोटिव और कुछ नहीं। अभी देखते हैं यहाँ पे डीएमआई, यहाँ पे अपन एक लाइन वर्टिकल लगा देते हैं, है ना। ट्वेंटी के ऊपर डीएमआई गया है, रेड लाइन ऊपर है। यहाँ पे हम अगर सेल कर देते या पुट बाय कर लेते तो आपको टारगेट मिल जाता, ठीक ठाक टारगेट मिल जाता, ठीक है। एटलीस्ट एसएल नहीं हिट होता, एसएल किसी में भी हिट नहीं होता है, बहुत रेयर है कि एसएल हिट हो, बट ये अकेला आप यूज़ नहीं कर सकते, आपको सेटअप चाहिए प्रॉपर, है ना। एक आध दो चीज़ें और चाहिए, आप पिवोट ऐड कर लो, हाफ ट्रेंड ऐड कर लो, तो ये आपको हेल्प कर देगा। अभी प्रीवियस और देखिए यहाँ पे जब तक ये नीचे नहीं गया तब तक मार्केट एक हमको रेंज ही, मतलब एक मोमेंटम ही देता रहा। ये देखो नीचे का मूवमेंट देता रहा, मतलब स्थिर नहीं रहा, स्टेबल नहीं रहा, फिर यहाँ से ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर थोड़ा सा एक पुल बैक लिया, फिर नीचे, फिर ऊपर, फिर नीचे, मतलब एक वॉलेटाइल रहा, है ना। ADX ऊपर है ट्वेंटी के, इसका मतलब ये है कि यार मार्केट में बाइंग सेलिंग अपॉर्चुनिटी अवेलेबल है, हमको बस उसको ढूंढना है, दैट्स इट, है ना। यहाँ पे देखिए थोड़ा सा डाउन गया है इतने मोमेंटम के बाद, फिर यहाँ पे मार्केट साइडवेज गया है कि ये नीचे जाते जा रहा है, यहाँ पे आप देख सकते हो नीचे आ गया। सो वही रीज़न है, जब इतना बड़ा मूवमेंट, जब इतना बड़ा ADX वर्क करता है ना, ट्वेंटी या ट्वेंटी थ्री या ट्वेंटी फाइव के ऊपर कोई भी लेवल ले लो, बस ट्वेंटी फाइव मैक्सिमम है, है ना। तो इसके ऊपर देखिए कितने अच्छे से वर्क करता है। मैं ट्वेंटी कंसिडर करता हूँ क्योंकि मैं कहीं कहीं पे एस एल एक्सेप्ट कर लेता हूँ, है ना, बट अगर बड़ा मोमेंटम रहता है तो वो छूटता नहीं है किसी भी हाल में। सो ये चीज़ें अच्छी हैं, है ना, कि एस एल फ्रिक्वेंटली हिट हुए बट टारगेट एक बार में बड़ा मिला, जिसके कारण पूरा एस एल जो हमारा जाता है वो वसूल हो जाता है। बस इसको अकेले मत यूज़ करना, पॉइंट लिख लो, है ना, कि इसी के बेसिस पे ट्रेड कर रहा हूँ, नहीं एस एल होंगे मैं खुद ही बता रहा हूँ। तो इसको आप जैसे अपने सेटअप में ऐड कर लो यार, सेटअप बनाओ, है ना, बैठे मत रहो, बिना सेटअप के trading होती नहीं है, है ना, आपको ही पता है बिना सेटअप के सिर्फ अगर ग्रीन कैंडल या रेड कैंडल देख के trading करना मतलब कर लेते हैं, बट बहुत एक्सपीरियंस चाहिए रहता है उसके लिए, दस बारह पंद्रह साल का, है ना। क्योंकि और जो नए लोग हैं आप पाँच दस साल वाले, वो अब क्या लगता है सही में कोई बंदा लाखों रुपए लगा देगा ग्रीन और हरी और लाल कैंडल देख के? ऐसा नहीं होता यार, कोई नहीं लगाता, मैं नहीं लगाता। मैं जब पाँच छः लॉट बाय करता हूँ तो मैं नहीं लगाता, मैं बहुत कंफर्मेशन लेता हूँ, सब लोग कंफर्मेशन लेते हैं, भले बताए कोई नहीं। सो ये सब चीज़ें हैं, होप सो गाइस आप इसको समझ गए होंगे, है ना। ये नई चीज़ होगी, बहुत सारे लोगों ने नहीं सुना होगा आज तक डीएमआई क्या रहता है। सो होप सो ये आपको हेल्प करे, आपको मज़ा आई होगी। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस और बहुत सारे इंडिकेटर्स, तो सब चीज़ें आपको धीरे धीरे चैनल पे मिलेंगी, है ना, ताकि आप पे भी लोड ना आए और आप इजीली समझ पाएँ। मैं आपको ट्राई कर रहा हूँ सिखा पाऊँ, है ना, क्योंकि मेरे साथ भी यही हुआ, मैंने वही सोच रहा हूँ कि आपको ऐसे वे में समझाऊँ कि आपके दिमाग पे बर्डन ना पड़े और इजीली आप समझ पाएँ। सो यार इतनी मेहनत के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, शेयर कर दो एंड प्लीज़ यार कमेंट करे बिना मत जाना, कमेंट बहुत मोटिवेट करती हैं, बुरा ही कर दो बट कर दो, ठीक है। सो अभी आपसे मिलते हो अगले इंटरेस्टिंग वीडियो में, देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, बाय बाय।